Hey viewers, welcome back to your own channel Target Bullseye. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं godfrey phillips india limited के ऊपर, दैट इज़ GPIL। बात करते हैं ये कंपनी के बिजनेस मॉडल्स क्या है, साथ ही साथ देखेंगे फंडामेंटल्स एंड टेक्निकल। उसके बाद फिर बात करेंगे हम लोग चार्ट के ऊपर इसके लेवल्स और, और टारगेट क्या निकल के आते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो ये इंडिया की लीडिंग एफएमसीजी कंपनी में से एक है और ये फ्लैगशिप कंपनी है के के मोदी ग्रुप की। साथ ही इनके जो बिजनेस पोर्टफोलियोज हैं ये आपके डाइवर्सिफाइड है, जहाँ पे आपके tobacco, chewing products, convenience stores and confectioneries provide करते हैं या फिर मैन्युफैक्चर करते हैं। नेक्स्ट बात करें इनके स्ट्रॉन्ग जो रेटिंग इनको मिली हुई है क्रिसिल की तरफ से, वो आपके ए वन प्लस है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर देखें तो इनके पास जो सर्टिफिकेशन है वो है आपके I S O seventeen thousand twenty five certification और भी काफ़ी सारे आपको सर्टिफिकेशंस यहाँ नीचे नज़र आ रहे होंगे। अगर हम लोग बात करते हैं एफ वाई ट्वेंटी वन के ग्रॉस सेल की, तो यहाँ आपको six thousand four hundred and eight crore के आसपास का इनका ग्रॉस सेल निकल के आया था। वहीं इनके पास आपको वन थाउजेंड प्लस एम्प्लॉयज़ नज़र आएंगे और इनके जो ग्लोबल प्रेजेंस है वो आपके इंडिया, सिंगापुर और यूएई में है। नेक्स्ट बात करें इनके कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की, तो वो आप देख सकते हैं इनके पास है फार्मर कम्युनिटी प्रोग्राम और वुमेन वेलफेयर प्रोग्राम। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें इनके जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियोज़ हैं और क्वार्टर वन के जो नंबर्स रहे हैं वो किस तरीके से हैं, तो नेट सेल्स जो निकल के आ रहा है वो है आपके 725 करोड़। डोमेस्टिक की अगर बात करें तो डोमेस्टिक से इनको 66%, इंटरनेशनल से इनके 22%, जिसमें से आपको टोबैको के ही प्रोडक्ट्स आते हैं। और अगर नॉन टोबैको की बात करें जिनमें से इनके कंज्यूमर एंड रिटेल्स प्रोडक्ट्स हैं, जहां से इनके 12% का जो नेट सेल्स है उनमें इनको आपको इनका पार्ट नज़र आएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं ग्रोथ प्रायोरिटीज़ के ऊपर, तो इनके जो ओन ब्रांडेड सिगरेट्स जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इनका फोकस, अ, जिस, अ, प्रोडक्ट्स के ऊपर बना हुआ है उनमें आपको चार प्रोडक्ट्स नज़र आ, आ रहे होंगे। जैसलमेर हो गए, ब्लैक जैक है, स्टेलर है एंड एक और है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे हम लोग बात करें तो इनके अनमैन्युफैक्चर्ड एंड प्रोसेस्ड टोबैको भी है और कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चर्ड सिगरेट के तौर पे भी ये, अ, दैट मीन्स ये काम करते हुए नज़र आ रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ग्लोबल ऑपरेशंस की बात करें तो इनके जो प्रेजेंस है Latin America, Middle East, South East Asia और ईस्टर्न यूरोप में है। 72 कंट्रीज़ में ये एक्सपोर्ट करते हैं थ्रू मोर देन 90 पार्टनर्स। वहीं अगर बात करें इनके जो ग्रॉस सेल्स वैल्यू रहे हैं क्वार्टर वन में एफ वाई ट्वेंटी टू के, वो आपके 156 करोड़ है और इनके जो कॉन्ट्रीब्यूशंस रहे हैं नेट सेल्स के क्वार्टर वन में एफ वाई ट्वेंटी टू के वो ट्वेंटी टू परसेंट के आसपास नज़र आ रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं कंपनी के जो बाकी चीज़ें जो नंबर्स हैं उसके ऊपर। ग्रॉस सेल्स वैल्यू आपको नज़र आएंगे 1630 करोड़। वहीं इनके जो ग्रॉस प्रॉफिट निकल के आ रहे हैं क्वार्टर वन के वो आपके 331 करोड़ है। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन आप 20% के आसपास देख सकते हैं और नेट प्रॉफिट की बात करें 108 करोड़ के आसपास है। टोबैको से अगर बात करें तो यहाँ पे आपको टोबैको के और कंज्यूमर एंड रिटेल्स के जो प्रोडक्ट है वहाँ के भी आप नंबर्स यहाँ देख सकते हैं। जैसे कि इनके टोबैको के 1357 करोड़ ये आपके ग्रॉस सेल वैल्यू आपके नज़र आ रहे हैं जो कि डोमेस्टिक सिगरेट के थ्रू निकल के आते हैं। वहीं बात करें इंटरनेशनल ग्रॉस सेल्स वैल्यू 156 करोड़ है और टोबैको कॉन्ट्रीब्यूशंस की अगर बात करें ग्रॉस सेल्स वैल्यू में तो 93% के आसपास है। कंज्यूमर एंड रिटेल के ऊपर बात करते हैं तो इनके जो कंज्यूमर एंड रिटेल के हैं वो आपके 95 करोड़ है, वहीं आपके 93 T, T F S stores है। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो च्यूइंग प्रोडक्ट्स रहे हैं उनके ग्रॉस सेल्स वैल्यू आपके एटीन हंड्रेड, अ, 18 करोड़ के आसपास निकल के आ रहा है। अब यहाँ पे अगर देखिए एनालिस्ट की क्या राय है, 100% एनालिस्ट आपको इसमें बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं। बाकी साथ ही आपको रिसर्च और एनालिसिस करने के बाद ही जो भी डिसीजंस हैं वो बनाने हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए इस कंपनी के वैल्यूएशन के ऊपर, वैल्यूएशन में आपके डिविडेंड यील्ड 0% है, E P S is 83, आपके काफ़ी बेहतरीन नज़र आ रहे हैं ई पी एस। वहीं इंडस्ट्री पी और स्टॉक पी में कंपेयर करें तो इंडस्ट्री पी के मुकाबले आपको स्टॉक पी नीचे देखने को मिल रहा है। आप कह सकते हैं कि आपके थोड़े ओवर वैल्यूड प्राइस पे ये मिल रहा है। वहीं डिलीवरेबल्स में बात करें 44% की डिलीवरी आपको इसमें फ्राइडे के दिन होती हुई भी नज़र आई है। रिटर्न के ऊपर बात करते हैं, जो रिटर्न्स के नंबर्स हैं वो आपके यहाँ पे फिर भी ठीक ठाक से नज़र आ रहे हैं। 2 साल में आपको 19% रहे हैं, बट 3 इयर्स या 1 इयर्स की बात करें तो यहाँ उनके मुकाबले थोड़े रिटर्न्स जो है वो अच्छे नज़र आ रहे हैं। वहीं बात करते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स के ऊपर, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स में आप देख सकते हैं सेल्स के नंबर्स आपको किस तरीके से एक कंसिस्टेंसी में नज़र आ रहे थे, बट उसके बाद आपको जुलाई, जून 21 के जो नंबर्स है यहाँ आपको थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है। और साथ ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट की अगर बात करें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट के नंबर्स आपको मार्च 21 एंड जो जून 21 है इन दो क्वार्टर में गिरते हुए दिखे हैं। वहीं नेट प्रॉफिट की बात करें, नेट प्रॉफिट में मार्च 21 के क्वार्टर में गिरते हुए दिखे थे, बट जून 21 की बात करें ये वापस आपको बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। ईयरली रिजल्ट्स के ऊपर बात कर ले, ईयरली रिजल्ट्स पे भी आपको जो सिनेरियो है यहाँ पे आपको चारों, तीनों पैरामीटर्स पे सेम नज़र आएंगे, sales, operating profit and net profit, कि आपके जो मार्च 21 के ईयर्स जो रहे हैं इस ईयर, that means यहाँ पे आपको पिछले साल के मुकाबले थोड़ा सा हर एक चीज़ में डिप देखने को मिला है।
नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं सेल्स एंड प्रॉफिट ग्रोथ के ऊपर। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इस एक साल के जो नंबर्स रहे हैं वहाँ आपको काफ़ी वीकनेस देखने को मिल रहे हैं। भले ही ये जो आपके प्रॉफिट ग्रोथ के नंबर थे वो थर्टी परसेंट पिछले तीन साल में हुआ करते थे और पाँच साल की बात करें सिक्सटीन परसेंट के आसपास फिर भी थे, बट इस साल आपको डिप नज़र आ रहे हैं और वही सेल्स ग्रोथ के नंबर्स आपको ऑलरेडी ही वीक नज़र आ रहे थे। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं R O E and R O C E, तो ये आपको थोड़े से क्राइटेरिया से ऊपर नज़र आ रहे हैं। जो आर ओ सी ई की बात कर ले विच इज़ ऑरेंज लाइन, तो यहाँ आप देख सकते हैं नाइनटीन परसेंट then twenty three percent और अभी आपको इस एक साल में ट्वेंटी टू परसेंट के आसपास दिख रहे होंगे। आर ओ आर ओ ई की बात करें तो आर ओ ई के जो नंबर्स हैं वो आपके फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट के बीच आपको नज़र आ रहे हैं। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि R O E and R O C फिर भी आपको ठीक ठाक से या ठीक से थोड़े बेहतर नज़र आ रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर ले कंपनी के डेट टू इक्विटी रेशियो के ऊपर, जो कि आप देख सकते हैं पॉइंट जीरो थ्री के आसपास है। और वहीं अगर डेट को नंबर्स में देखें जो कि अवेलेबल है seventy four point nine zero crore के आसपास, और जो कैश अवेलेबल है कंपनी के पास वो है twenty six point three eight crore के लगभग। नेक्स्ट यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर बात करें तो सबसे ज़्यादा जो होल्डिंग्स रहे हैं वो आपको प्रमोटर्स के पास नज़र आ रहे हैं और यहाँ पे आपको बहुत माइनर से नंबर्स में फ्लक्चुएशंस नज़र आएंगे। और हम बात कर रहे हैं चार क्वार्टर में विच इज़ दिसंबर ट्वेंटी से लेके सितंबर ट्वेंटी वन तक की। नेक्स्ट अगर होल्डिंग्स की बात करें तो पब्लिक के पास आपको होल्डिंग्स नज़र आ रहे हैं जहाँ पे आपको ये बढ़ते हुए भी दिखे हैं, बहुत माइनर से ही नंबर में बढ़ रहे हैं, बट फिर भी पब्लिक के पास आपको इनकी जो होल्डिंग्स है वो ज़्यादा देखने को मिल रही है। वहीं एफ आई आई की बात करें तो एफ आई आई के भी नंबर्स आपको थोड़े बहुत फ्लक्चुएट होते हुए दिख रहे हैं, बाकी साढ़े दस परसेंट के आसपास के इनके पास भी होल्डिंग्स हैं। डी I I's की बात करें तो डी I I's के पास की होल्डिंग आप देख सकते हैं जहां ये दो परसेंट के आसपास हुआ करता था, वहीं आपको इस क्वार्टर में one point six six percent के आसपास नज़र आ रहे हैं। गवर्नमेंट के पास आपको एज सच बहुत ज़्यादा होल्डिंग्स नज़र नहीं आ रहे हैं। वहीं प्रमोटर्स प्लेजिंग के ऊपर बात करें तो किसी भी तरह की कोई भी प्लेजिंग नज़र नहीं आ रही है अभी आपको प्रमोटर्स के ऊपर। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं इस शेयर के अब चार्ट के ऊपर सीधा सीधा। तो ये आप देख सकते हैं जहाँ इसका प्राइस कभी फोर्टीन हंड्रेड एटी फाइव के आसपास हुआ करता था, वहीं आपको ये आज के टाइम पे ट्वेल्व हंड्रेड एटी फाइव के आसपास ही ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। क्योंकि जिस इंडस्ट्री में ये शेयर काम करती है या जिस इंडस्ट्री में इनका काम है उनमें थोड़े ऐसे आपको फ्लक्चुएशंस या फिर आप कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस चेंज होते रहते हैं, जिस वजह से भी थोड़ा इम्पैक्ट इनके ऊपर ज़्यादा ही पड़ता है, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से जो चीज़ें हैं वो थोड़ी आती रहती है कभी आपके तो जिस तरीके से गवर्नमेंट्स के रूल निकलते रहते हैं इन जो भी टोबैको इंडस्ट्रीज़ है, इसके वजह से भी थोड़ा यहाँ पे आपको वीकनेस देखने को मिलता है ऐसे शेयर्स में। और वहीं अगर बात करें अब ये शेयर में क्या किस तरीके से आपको एक बाउंस बैक नज़र आने वाला है या फिर क्या चीज़ें नज़र आने वाली है, वो हम लोग थोड़ा छोटे टाइम फ्रेम पे देखते हैं। बाकी इस वन वीक के टाइम फ्रेम पे अगर बात करें तो भी यहाँ आपको काफ़ी बड़ी एक वीकनेस तो दिखाई दे ही रही है।
अब बात कर ले अगर वन डे के टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ से हो सकता है आपको कि मे बी आपको बाउंस बैक करता हुआ दिखे, क्योंकि इसका जो 1400 या 1500 जो हम हमने प्राइस जो देखा है, जो प्री कोविड इसमें आपको चलता हुआ नज़र आ रहा था, तो वहाँ तक इसमें जाने के चांसेस है। तो जिन्होंने भी अभी इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं किया है या फिर आप आपने नहीं लिया है, तो ये हो सकता है आपके लिए एक थोड़ा सा यहाँ पे एक बेटर अपॉर्चुनिटी मिल जाए, बिकॉज अगर वन डे के टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं तो यहाँ पे आपको एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बनती हुई दिखी है। बाकी हफ्ते भर से ये आपको गिरता हुआ ही नज़र आ रहा था। आप देख सकते हैं यहाँ पे पाँच दिन टोटल ये आपको गिरता हुआ ही दिखा है। बाकी ये अपने रेड लाइन के ऊपर आपको सपोर्ट लेता हुआ भी नज़र आ रहा है। तो इसके बेसिस पे अगर बात करें तो यहाँ हो सकता है आपको मंडे के दिन एक बाउंस बैक भी नज़र आ जाए, और हो सकता है कि मार्केट में जिस तरीके से अब एक थोड़ी सी आप कह सकते हैं कि तेज़ी आ सकती है, तो उन सब चीज़ों को अगर हम लोग कंसीडर कर रहे हैं तो उसके बेसिस पे बात कर रहे हैं। तो आप ट्वेल्व हंड्रेड से तो ये ऊपर के प्राइस पे निकल ही चुका है। इन केस अगर आपको थोड़ा और नीचे मिल जाता है तो आपके लिए वेल एंड गुड होगा, अदरवाइज़ ये अपने जो प्रीवियस हाई है उसको ये ब्रेक करने के लिए बिल्कुल रेडी बैठा है। तो फिफ्टीन हंड्रेड के प्राइस पे ये आपको आने वाले टाइम में जाता हुआ नज़र आ सकता है। तो उसके बेसिस पे जो इन्वेस्टमेंट है या एक्यूमुलेशन है वो आप चाहें तो कर सकते हैं। बाकी हमने जो आपको सपोर्ट बताए हैं ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास, इन केस अगर मिल जाए इलेवन थर्टी के आसपास, तो यहाँ पे भी आप अपने जो बाइंग जोन है उसमें आप एंट्री यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी आज के वीडियो में हमने इस शेयर के ऊपर काफ़ी कुछ डिस्कस किया है। कुछ रहता है या फिर आपको कोई भी तरह का किसी में भी किसी भी वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है, आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी सारा कुछ इस शेयर के बारे में आपके सामने ही है। चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thank you and take care.